So hello everyone Prashant Chaudhary this side and दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Candlestick pattern के बारे में। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया कि Candlestick होती क्या है, लेकिन आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि एक एक Candlestick के बारे में कि भाई अगर आप Candlestick की साइकोलॉजी सीख जाते हो कि भाई ये कैंडल का क्या नाम है और ये कैंडल की फॉर्मेशन कैसे बनती कैसे है कैंडल, और इस कैंडल को बनने के पीछे क्या क्या रीजन है, अगर ये कैंडल बनी है तो मार्केट यहां से ऊपर जाने वाली है, ये कैंडल बनी है तो मार्केट यहां से नीचे जाने वाली है, ये आपको कैसे पता चलेगा, ये सारी चीजें इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। दोस्तों Candlestick pattern जो हमारा स्टार्ट हो चुका है आज से, वो दो से तीन वीडियो तक चलेगा। ऐसा नहीं है कि एक वीडियो में सारी चीजें कवर नहीं कर सकता हूं मैं, और ना आपको सारी चीजें एक बार में ही समझ आएंगी, तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा सारी चीजें बताऊंगा। तो दोस्तों डायरेक्ट अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर ले जाकर आपको सारा कुछ सिखाने वाला हूं बहुत ही अमेजिंग तरीके से, और बिल्कुल जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक, जिससे कि आप साइकोलॉजी समझ पाओ कैंडल की और बहुत अच्छा ग्रो कर पाओ अपनी ट्रेडिंग लाइफ के अंदर। ओके गाइस, तो चलते हैं।
तो हम आज स्टार्ट करने वाले हैं हमारे कैंडल पैटर्न। सारे मैं बहुत सारे कैंडल पैटर्न आज आपको दिखाने वाला हूं, बताने वाला हूं, सिखाने वाला हूं। एंड दोस्तों ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, जरूर देखो वीडियो को लास्ट तक। एंड वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट करके जरूर बताना मेरे भाई कैसी लगी मेरी मेहनत आपको, और आपको कुछ समझ आया है नहीं आया, सारी चीजें, ठीक है। देखो अब मैंने जैसे पिछली वीडियो में आपको बताया Candlestick क्या होती है, एक रेड कैंडल होती है, एक रेड कैंडल होती है और एक ग्रीन कैंडल होती है। अब हम देखेंगे दोस्तों कि रेड इस, ये इस, इस कैंडल के अंदर और इस कैंडल के अंदर अंतर क्या है, ठीक है। और इस पे हम चार्ट पे जाके भी इन सब चीजों को समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखो हमें क्या करना है, देखो सबसे पहले अब ये दिख रहा है, देखो ये कैंडल की फॉर्मेशन कैसी होगी, सबसे पहले आपको ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखो दोस्तों कोई भी ग्रीन कैंडल बनती है तो मैंने क्या बताया, जैसे कोई भी एक कैंडल बन रही है उसके बाद जो जैसे ग्रीन कैंडल बनती है तो कैंडल ग्रीन बनेगी इधर से और यहां से बनेगी और क्लोज होगी हमेशा ऊपर। जो ग्रीन कैंडल होगी ना हमेशा ऊपर की साइड ही क्लोज होगी, बनेगी नीचे से और क्लोज होगी ऊपर की साइड, तो ये बन जाएगी हमारी ग्रीन कैंडल। अब दोस्तों अब आप लोग देख सकते हो तो मतलब कि ये वाली कैंडल कहां से बनी होगी, सोचो ये वाली कैंडल बनी होगी दोस्तों यहां से, ये वाली कैंडल की फॉर्मेशन हुई होगी स्टार्ट यहां से, और यहां से फॉर्मेशन होने के बाद ये सीधा ऊपर गई है, बिल्कुल भी नीचे की तरफ नहीं गई है। मतलब इसकी कोई भी एक विक नहीं है, नीचे विक होती है ना, जैसे इस वाली कैंडल की एक विक है, ये इसकी नहीं है। अगर इसकी यहां पे विक नहीं है तो इसका मतलब दोस्तों आप समझते हो, इसका मतलब ये है कि ये वाली कैंडल एक बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल है जो बायर्स के लिए है। मतलब ये कैंडल बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल है जो बायर्स के लिए, मतलब ये ऊपर के लिए जा रही है। तो मतलब ये कैंडल एक बहुत स्ट्रॉन्ग वायर्स कंट्रोल में है इस टाइम पे, ठीक है। यहां पर बहुत ज्यादा वायर्स हैं, ये मार्केट अप ट्रेंड में जाने के लिए तैयार है। पहली चीज तो ये समझ जाओ। दूसरी, अब ये रेड कैंडल जो होती है, रेड कैंडल क्या, रेड कैंडल की फॉर्मेशन कहां से होती है बताओ मुझे। रेड कैंडल की हमेशा जो फॉर्मेशन होती है दोस्तों, जैसे रेड कैंडल है, हमेशा फॉर्मेशन जैसे कोई भी एक कैंडल बनी और उसके बाद जो रेड कैंडल बन रही है तो उसकी फॉर्मेशन यहां से स्टार्ट होगी, और हमेशा रेड कैंडल जो स्टार्ट के बाद अगर रेड बनेगी तो मतलब उसकी फॉर्मेशन नीचे ही बंद होगी।
मतलब ओपन जो होगी ऊपर होगी और क्लोज जो होगी नीचे होगी, तो ये बन जाती है रेड कैंडल। तो आप खुद से बताओ ये वाली जो कैंडल होगी वो कहां से ओपन हुई होगी? ये ओपन हुई होगी दोस्तों यहां से, यहां से बनना स्टार्ट हुई होगी और यहां पर नीचे गई और नीचे जाके यहां पे जाके इसको क्लोज कर दिया। लेकिन ये वाली कैंडल पहले नीचे यहां तक पहुंची होगी, यहां तक पहुंचने वाले पहुंचने के बाद यहां पर थोड़े से क्या आ गया, यहां पर थोड़े से वायर्स आ गए जिन्होंने इसको धकेलने की कोशिश करी, लेकिन वो यहां तक ही लेके जा पाए। तो मतलब स्ट्रॉन्ग कौन से हैं, स्ट्रॉन्ग है इस टाइम सेलर। और ये वाली जो कैंडल एक बहुत स्ट्रॉन्ग सेलर कैंडल होती है जिससे मार्केट डाउन ट्रेंड में जाती है। ये हम जाके चार्ट पे समझते हैं जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं और समझ जाओगे आप अच्छे से। तो चलते हैं दोस्तों चार्ट एग्जाम्पल के साथ हम समझते हैं। जैसे कि आप लोगों के सामने ये कैंडल आप देख पा रहे हो, देखो इस कैंडल का मतलब कितना अहम हो जाता है आप लोगों को दिखाता हूं मैं। देखो ये वाला जो ट्रेंड आ रहा था इस तरीके से डाउन ट्रेंड में मार्केट जा रही थी और डाउन ट्रेंड में मार्केट जाने के बाद ये वाली कैंडल हमारे सामने बन जाती है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो ये वाली जो कैंडल है हमारे सामने बन जाती है और ये जैसी कैंडल बनी तो इस कैंडल का एक फॉर्मेशन मैं आपको दिखा देता हूं एक बार। हुआ क्या देखो दोस्तों, ये कैंडल जैसी बनी ये यहां से ओपन हुई, यहां से कैंडल बनना स्टार्ट हुई, यहां से ये ओपन हुई कैंडल और ओपन होने के बाद ये डायरेक्ट सीधा ये ऊपर ही गई। ये वाली कैंडल नीचे नहीं आई दोस्तों, इसकी कोई विक नहीं है, मतलब ये, ये कोई विक नहीं है इसकी, ये नीचे बिल्कुल आई नहीं, मतलब यहां पर कोई भी, कोई एक बंदा भी सेल के लिए नहीं था, कोई भी यहां पे सेलर नहीं था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कोई सेलर नहीं था। हमने क्या करा, ये वाली जो कैंडल है ऊपर गई और इस कैंडल का जैसे ही ऊपर जाती है तो ये पूरा का पूरा जो नीचे कोई ट्रेंड आ रहा था ये पूरा ट्रेंड चेंज हो गया, एकदम से अपसाइड में चला जाता है और यहाँ से हमें दिख गए, यहाँ से सभी लोग बायर्स हैं और यहाँ से मार्केट बुलिश हो चुकी है और ये मार्केट ऊपर चली गई है। एक कैंडल तो हमने ये देखी, और भी देखते हैं हम एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल आपके सामने हैं। ठीक है दोस्तों, अब जो थोड़ा आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ये वाली कैंडल जैसे आप लोग देख पा रहे होगे, ठीक है मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जैसे ये कैंडल है, इस कैंडल का भी मैं दिखा देता हूँ एग्जाम्पल। अब देखो ये पूरा ट्रेंड देखो इधर से आया तो रिट्रेस करा, फिर एकदम से बायर, ये पूरा ट्रेंड डाउन ट्रेंड के अंदर जा रहा था। लेकिन होता क्या है, यहां से भी एक बायर्स आए और यहां से जैसी बायर्स आए और यहां से इतने इधर को एक ये ओपन हुई और ऊपर के लिए चली गई कैंडल। एक ऐसा नहीं हुआ कि ये कैंडल ने बिग बनाई हो अपनी, मतलब कि यहाँ से कोई भी एक भी बंदा सेलर नहीं था, यहाँ पर कोई किसी ने भी बेका नहीं, यहाँ पे लाल कैंडल बिल्कुल भी नहीं बनी और सीधा ये सेलर बाय कैंडल बनी और यहाँ से ये वायर्स आ गए। और जैसे ही ये डाउन ट्रेंड में जा रहा था, यहाँ से इस कैंडल के बाद एकदम से ये बाय मतलब कि अब ट्रेंड में जाने लगा और बाय के लिए सिग्नल आ गया। तो इस तरीके से ये कैंडल वर्क करती है। ये कैंडल बहुत ही पावरफुल होती है, अगर आप इसको आइडेंटिफाई करना सीख गए तो आप बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ से जनरेट कर सकते हो। ठीक है, मैं आपको आगे भी चल के दिखाता हूँ, और भी सारी कैंडल्स होंगी जिसमें मैं आगे आपको दिखाता हूँ। ठीक है, आगे मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, जैसे कि आप लोग ये वाली कैंडल देख पा रहे हो, ये कैंडल में भी सेम ही चीज हुई है। देखो कितना बड़ा डाउन ट्रेंड आ रहा था और उसके बाद ये एक रिवर्सल हुआ, मतलब कि अप ट्रेंड के लिए चला गया। दिखाता हूं मैं कैसे। देखो दोस्तों, यहां से एक डाउन ट्रेंड आ रहा था, ये आप लोग देख पा रहे हो, ये डाउन ट्रेंड आ रहा है, नीचे के लिए जा रही है मार्केट। लेकिन यहां से अचानक से क्या होता है, एक बायर्स आ जाते हैं यहाँ पर, खरीदने वाले यहाँ पर बैठे हैं, समझ लो यहाँ पर खरीदने वाले बैठे हैं और इन्होंने इसको कैंडल को सीधा ऊपर पहुंचा दिया। और जैसी ये कैंडल ऊपर बनती है, मतलब कि देखो इस कैंडल के अंदर क्या होगा दोस्तों, ये ऐसी कैंडल है, ठीक है, ये कैंडल यहां से बनना स्टार्ट होती है, यहां से बनना स्टार्ट होगी, ऊपर के लिए जाने लगेगी, जाने लगेगी ऊपर के लिए, ठीक है। कभी भी ऐसा नहीं होगा ये कैंडल पहले नीचे के लिए बनी हो, जैसे ये नीचे के लिए बनी हो उसके बाद ऊपर गई हो, नहीं, जहां से चालू हुई है वहां से सीधा ऊपर गई है और उसके बाद ये ट्रेंड आप लोग देख सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों इतना ही नहीं है, आपको सिर्फ एक मैं बता रहा हूं कि Candlestick का फॉर्मेशन बता रहा हूं और किस तरीके से ये वाली कैंडल अप जाती है वो मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन कभी ऐसा नहीं होता कि ये कैंडल आपने देख के ट्रेड ले ली, भाई ये कैंडल बनी है और सीधा मार्केट ऊपर जाएगी, ऐसा भी नहीं होता है। ये सब कुछ देखना पड़ता है, एक सपोर्ट होता है, एक रेजिस्टेंस होता है, उसके अंदर कहाँ पे ये कैंडल बन रही है वो चीज़ भी देखनी होती है। ये सारी चीज़ मैं आपको अपने सीरीज में सिखा दूंगा, टेंशन बिल्कुल मत लो, बिल्कुल फ्री का कोर्स है, फ्री में आप देखो मजे लो। तो हमने एक कैंडल के ऊपर बात करी है, अब हम बात करते हैं दूसरी कैंडल के ऊपर। तो हम चलते हैं दूसरी कैंडल। चलिए दोस्तों, जैसे कि आप लोग इस कैंडल का फॉर्मेशन हम देख पा रहे हैं, देखो ये कितना बड़ा डाउन ट्रेंड कैसे आ गया यार इन मार्केट के अंदर, कितना बड़ा डाउन ट्रेंड आया आप लोग देख पा रहे हो। ये डाउन ट्रेंड कैसे आया दोस्तों, आप इस वाली कैंडल को एक बार देख लीजिए, इस वाली कैंडल को एक बार देख लीजिए। मैं इसको एक बार जूम करके आपको दिखाता हूं क्योंकि ये कैंडल की फॉर्मेशन कितनी शानदार हुई है, मैं आपको दिखा सकता हूं। देखो ये वाली जो कैंडल आप लोग देख पा रहे हो, ये कैंडल जो आप लोग देख पा रहे हो, ये जो कैंडल है, इस कैंडल के कारण कितना बड़ा ये फॉर्मेशन हुआ है मैं आपको बताता हूं। अब आप लोग एक चीज और देख रहे होगे, अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा, अगर आप कोर्स सीख रहे हो तो आपको एक चीज देखी होगी कि भैया अभी आपने बताया कि ये वाली जो कैंडल होती है, अगर ये वाली कैंडल ऊपर बन जाती है, मतलब यहाँ पे बिग भी नहीं है इसकी और बिग भी नहीं है, और यहाँ से तो अब ये, ये मार्केट ऊपर जानी चाहिए थी, लेकिन उसके बाद ये वाली कैंडल बन गई और ये पूरा मार्केट डाउन चला गया। ऐसा कैसे हो सकता है? देखो ये सारी साइकोलॉजी आपको सीखनी पड़ेगी। वो कैसे सीखनी मैं आपको बताता हूं, मैं आपको सिखा देता हूं, एक बार छोटा सा एक बार सिखा देता हूं। देखो हुआ क्या है दोस्तों, हुआ क्या है, ये मार्केट ही ऑलरेडी अप ट्रेंड में थी, मतलब अप ट्रेंड में क्या, ये कल से मार्केट देखो, कल से मार्केट ने कितना बड़ा मूव लिया, ऊपर गई, ठीक है। उसके बाद अपने चलती रही, साइड वाइज चलती रही, चलती रही, चलती रही, थोड़ा डाउन आई, फिर उसके बाद यहाँ पर रुक गई मार्केट। मतलब अब भी ये मार्केट एक तरीके से यहाँ से देखा जाए तो ये ऊपर है मार्केट, अब ट्रेंड में है मार्केट, ठीक है, ओके डन, कोई दिक्कत नहीं है। अब होता क्या है, मार्केट इस टाइम तो अप ट्रेंड में है। अब लेकिन जो अगला दिन आया, अगला तारीख मतलब 27 तारीख आई, उसमें या मार्केट यहां पे थी कल क्लोज, यहां पर बंद हुई थी, लेकिन जो मार्केट खुली वो खुली पूरे 100 पॉइंट ऊपर, अप ट्रेंड में खुल गई। मतलब ये कितना बड़ा मूव अपने आप से एक, एक दिन के अंदर खुलने में ही ले गई। इतना ट्रेंड लेने के बाद उसके बाद ये वाली कैंडल बन जाती है दोस्तों। ये प्रॉफिट बुकिंग कैंडल भी कह सकते हैं, या एक होता है ट्रैप, मतलब मार्केट इसको फंसाने के लिए इस तरह की कैंडल बन जाती है। और हाँ, अब बहुत सारे लोग यहां से ऊपर के लिए ट्रेड करने लगेंगे और उनका ये स्टॉप लॉस लग जाता है, ठीक है, स्टॉप लॉस लग जाता है। अब मैं आपको बताता हूं, अब अगर जो मेरी तरह, मतलब कि मेरी तरह नहीं, जब आप भी सीख जाओगे ना मेरी तरह, तो क्या होगा आपको अभी आपको पता चल जाएगा यार पूरी मार्केट ही अप ट्रेंड में है, पूरा ऊपर जा रहा है और यहां से भी इतना बड़ा मूव ले लिया तो उसके बाद और ऊपर नहीं जाता है एकदम से, क्योंकि एक मार्केट है ये सौ डेढ़ सौ पॉइंट ही मूव करेगी, निफ्टी जो होती है सौ डेढ़ सौ पॉइंट मूव करती है। तो ये चीज मैं आपको समझाऊंगा आगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अभी फिलहाल हम कैंडल को समझते हैं। तो कैंडल का जो यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है ना, आप लोग देख पा रहे हो ये वाला जो पुरानी कैंडल का फॉर्मेशन है दोस्तों, ये फॉर्मेशन फेल हो गया यहाँ पे, क्योंकि हमेशा किसी भी कैंडल की 100% एक्यूरेसी नहीं होती है, ठीक है। जैसे इसकी एक्यूरेसी कितनी होगी, ये 80% या 70% एक्यूरेसी है, जिससे कि आप जज कर सकते हो। मतलब अगर आप इसके ऊपर 10 बार ट्रेड लेते हो, 10 में से आप 5 7 8 बार सही हो जाओगे और 2 या 3 बार आप एक बार गलत भी हो सकते हो। ऐसा होता ही होता है, हर एक चीज के ऊपर ये चीज लागू करती है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि जैसे कि अब ये वाली कैंडल है, आप लोग ये कैंडल देख पा रहे हो, ये कैंडल जैसी बनी उसके बाद ये भी एक कैंडल बन गई। इसमें क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। देखो इन कैंडल के ऊपर भी क्या हुआ है, अब ये कैंडल जैसे कि यहां से ओपन हुई मार्केट, यहां से कैंडल ओपन हुई और ओपन होने के साथ ही पूरी कैंडल गिर गई, बिल्कुल कोई इतना इसमें कोई ज्यादा बड़ी बिक नहीं आई कि जिससे कि ये कैंडल अप ट्रेंड में चली जाती, ठीक है। अब ये गिर गई और गिरी इतना कि भाई आप, आप लोग देख सकते हो। तो मतलब कैंडल का इतना बड़ा रोल होता है हर एक चीज के ऊपर। देखो कैसे कि अब यहाँ पर क्या थे, यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने सेल किया, यहाँ पे बायर्स आ गए, मतलब लोगों ने यहाँ पे खरीदना स्टार्ट कर दिया होगा ऊपर के लिए, ठीक है। ये कैंडल्स देख के, इन कैंडल्स को देख के, हैमर कैंडल कहते हैं इसको, बताऊंगा आगे भी इसके बारे में भी। तो इसको देखकर लोगों ने ऊपर बाय करना स्टार्ट कर दिया होगा, लेकिन मार्केट ने इनको फंसा दिया। क्यों? क्योंकि मार्केट ऑलरेडी इतना मूव करके ऊपर चला गया है और कितना ऊपर जाएगा भाई, ठीक है, इतना ऊपर चला गया। जिन लोगों ने यहाँ के लिए ऊपर के लिए लिया होगा लेकिन उनका फंस गए, वो ट्रैप हो गए और इनका यहाँ पे स्टॉप लॉस लग गया होगा, मतलब यहाँ पे इनका लॉस हो गया होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग ये पूरी साइकोलॉजी समझ जाओ कि भाई मार्केट ऑलरेडी इतना ऊपर है और कितना ऊपर जाएगा, तो अभी ट्रेड नहीं करते हैं, एक बार देख लेते हैं होता क्या है। तो अगर ये मार्केट ये वाली कैंडल को ब्रेक करती है और आपको लग रहा है ये कैंडल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पर सेलर आ चुके हैं कि ऊपर तो बस थोड़ी सी बिक गई है, उसके बाद कोई बिक ऊपर नहीं गई है, और मेरे भाई उसके बाद देख सकते हो ये डाउन ट्रेंड कितना शानदार हो गया है। तो इस तरीके से आप अपनी एक कैंडल को आइडेंटिफाई करके ना बहुत अच्छी सेल का कन्विक्शन कर सकते हो और बहुत अच्छी सेल कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो कैंडल मैंने आपको दो सिखाई है, ये पहली कैंडल किस चीज के ऊपर थी दोस्तों कि अगर ट्रेंड डाउन जा रहा है और ये ये वाली कैंडल बन जाती है, ग्रीन वाली कैंडल बन जाती है, तो ये ट्रेंड अप के लिए जा सकती है, ठीक है। जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था पीछे, अभी एक सेकंड पहले, जैसे ये भी देख सकते हो ये कैंडल कितनी स्ट्रॉन्ग है, आपको देखो ये पूरा ट्रेंड डाउन जा रहा है, डाउन ट्रेंड में, और ये वाली कैंडल बन गई है जिसके नीचे कोई विक नहीं है, पूरा से बायर आ गए यहाँ पे, तो देखो ये ट्रेंड पूरा रिवर्सल हो गया है और ये अप के लिए चला गया है, ठीक है। तो हमें ये कैंडल देखनी होती है, बहुत सारी कैंडल अलग अलग फॉर्मेशन है, ये कैंडल क्या होती है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लो, थोड़ा स्लो स्लो हम चलेंगे बेशक, लेकिन मैं आपको इतना बता रहा हूं आप बिल्कुल जीरो लेवल से सब कुछ सीख जाओगे, ठीक है। और अगर हाँ वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। मेरी एक बार फ्री में इतनी अच्छी मेहनत आपके लिए कर रहा हूं मैं, तो भाई इसके लिए मुझे अप्रिशिएशन मिलना ही चाहिए, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो मैं लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, तो अपनी नेक्स्ट कैंडल के ऊपर फिर चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पिन बार कैंडल के ऊपर। पिन बार कैंडल क्या होती है, कैसे फॉर्मेशन होती है, सारी चीजें मैं बताने वाला हूं आप लोगों को। देखो अब करना क्या, टाइप ऑफ कैंडल है पिन बार कैंडल। अब इसके अंदर होता क्या दोस्तों, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। देखो होता बड़ा ही सिंपल चीज है। देखो जो पिन बार कैंडल का मतलब क्या हो गया है, मैं आपको चार्ट के ऊपर ही बताऊंगा जब जाके अच्छे समझ आएगा, बट मैं आपको थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन कर देता हूं। पिन बार कैंडल क्या होती होगी दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। देखो कैंडल जो है ना, क्या हुआ होगा यहाँ पे, यहाँ पे एक बहुत सिंपल सी चीज है, हमें पता है जो ग्रीन कैंडल होती है वो क्या होती है, यहां से ओपन होती है, नीचे से ओपन होती है और ऊपर जाके वो क्लोज होती है ग्रीन कैंडल। और रेड कैंडल ओपन कहां से होती है, ओपन ऊपर से होती है और नीचे जाके क्लोज होती है। अब हुआ क्या है देखो दोस्तों, यहां पर हुआ क्या होगा, ये वाली जो लाइन है ना, ये जो लाइन दिख रही है, ये लाइन क्या है दोस्तों, ये लाइन का मतलब होता है ये कैंडल यहां तक पहुंची है और यहां ने, यहां तक आई होगी पहले कैंडल, यहां तक आने के बाद फिर यहां से कैंडल बैक गई होगी और बैक जाने के बाद ऊपर जाके बंद हुई है, तो जाके ये कैंडल इस तरीके की फॉर्मेशन हुई है। तो ये लाइन का मतलब है यहां तक कैंडल पहले आई थी, उसके बाद ये कैंडल वापस चली गई, मतलब यहां पर रुकी नहीं, रुक जाती तो कैंडल यहां पे भी रेड बन जाता पूरा, लेकिन ये कैंडल रुकी नहीं और इसलिए लाइन छोड़ के चली गई अपनी, ठीक है। <laughs> बिल्कुल सेम चीज ऐसी होती है। ओके, अब आगे बताता हूं हुआ क्या होगा। देखो अब अगर ऐसी कोई भी कैंडल आपको दिखाई देती है ग्रीन कलर की, ग्रीन कलर की ऐसी कोई कैंडल आपको दिखाई देती है ना, तो इसका मतलब सिंपल और सीधा है मेरे भाई। देखो करना क्या है, यहां से कैंडल ओपन हुई, यहां ओपन होने के बाद ये कैंडल नीचे गई, मतलब यहां पे ओपन हुई, ओपन होने के बाद यहां पे कौन आ गए, सेलर आ गए होंगे, यहां पे आए होंगे सेल और ये होगी बहुत ज्यादा, यहां पे लाल रंग की कैंडल बनी होगी, सेलर आ गए होंगे बहुत गंदी तरीके से। लेकिन यहां पर बैठे थे भाई वायर्स, मतलब जो वायर्स बैठे थे, मतलब यहाँ पे खरीदने वाले जो ऊपर को लेके जाते हैं मार्केट को, वो बैठे थे और उन्होंने बेचना स्टार्ट कर दिया, मतलब कि बेचना बेचना बेचना, मतलब खरीदना स्टार्ट कर दिया और ये कैंडल चली गई सीधा ऊपर जाने लगी और ऊपर जाके ये पूरी ग्रीन बन गई और ग्रीन जाके यहां जाके क्लोज हो गई। तो दोस्तों ये कैंडल गई नीचे थी लेकिन बनी है ऊपर क्लोज हुई है, मतलब यहां पर क्या है, जो बाय जो सेलर्स हैं वो हो गए हैं वीक, बहुत ज्यादा वीक हो गए हैं। और यहां से क्या है, यहां से अगर इस तरीके की आपको कैंडल दिखाई देती तो ट्रेंड जो है यहां से ऊपर जाने की ज्यादा कोशिश करता है, क्योंकि अगली कैंडल ग्रीन बनेगी, उसके बाद फिर से ग्रीन बनेगी, इस तरह की कैंडल बन जाती है, ठीक है। इस तरीके से ये हो गई। अब है रेड कैंडल। रेड कैंडल क्या होती है, ओपन दोस्तों यहां पे हुई होगी, ओपन यहां पे हुई होगी और क्लोज यहां पे हुई होगी, ठीक है। ये कैंडल रेड बन गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये डाउन ट्रेंड है, नहीं दोस्तों ये रिजेक्शन लिया है। हुआ क्या है, यहां तक ये रेड कैंडल बनी होगी पहले, लेकिन यहां पर रुकी नहीं, यहां पे जो बायर्स हैं उन्होंने धकेल के इसको यहां तक पहुंचा दिया है और यहां से भी ट्रेंड ऊपर ही जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहां पर ये स्ट्रॉन्ग हो रहे थे, लेकिन ये रिजेक्शन लिया, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है, रिजेक्शन लेके ऊपर चली गई, तो मतलब मेरे भाई यहां से ये प्राइस ऊपर जा सकता है। मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा तो आपको बहुत अच्छे समझ आएगा वो चीज।
अब ये भी चीज सेम है। अब आप मुझे बताओ ग्रीन कैंडल यहाँ पे ओपन कहाँ पे हुई होगी, बताओ अपने एक सेकंड वेट करो और सोचो ये वाली जो ग्रीन कैंडल ये ओपन कहाँ हुई होगी। देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ओपन हुई होगी ये यहाँ पे नीचे ओपन होती है, ऊपर क्लोज होती है। मैंने आपको 10 बार बता दिया ये चीज, अगर आप ये नहीं समझ पा रहे हो तो भाई 2-3 बार आपको चार्ट देखना पड़ेगा लाइव मार्केट के अंदर, आपको समझ आ जाएगा मार्केट बनती कैसे है, ठीक है। तो ये मार्केट यहां से सीधा ऊपर गई, ठीक है, लेकिन ऊपर ये रुकी नहीं। यहां पर कौन, देखो यहां पे क्या होगा, ये पूरी कैंडल ग्रीन बनी होगी, ये ऊपर को कैंडल ग्रीन बन रही होगी, यहां तक पहुंची, लेकिन यहां पर कौन बैठे थे, सेलर। यहां पे सेलिंग स्ट्रॉन्ग है, यहां पे सेल वाली कैंडल है, ये यहां से सेल करना है। अगर ये कैंडल दिख रही है आपको उल्टी इस तरीके से, उल्टा तरीके से दिख रही है पिन, तो यहाँ पे सेल करना है और यहाँ पर करना है बाय, ये चीज याद रखना है आपको बस, यहाँ पे खरीदना है और यहाँ पे सेल करना है। तो देखो अब यहाँ पर ये मार्केट यहाँ तक पहुंची होगी, लेकिन यहाँ से पहुंचने वाले रुकी नहीं और ये सीधा नीचे पहुंच गई, ग्रीन कैंडल बन गई है बेशक। तो यहाँ पे बायर वीक हो चुके हैं, सेलर स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं और यहाँ से आप मार्केट नीचे जाएगी। यही सेम इसके साथ हुआ। ये वाली जो कैंडल है, ये वाली कैंडल है, पहले ये कैंडल अपना देखो तो हुआ क्या होगा, मैं आपको बताता हूँ। ये कैंडल यहां से बन, बननी स्टार्ट हुई, ओपन यहाँ पे हुई, क्लोज यहाँ पे हुई, रेड कैंडल उल्टी बनती है, ठीक है। अब पहले ये ये ग्रीन कैंडल होगी ऊपर, यहां तक ये ग्रीन बन रही होगी, लेकिन यहां पर फिर से सेलर आ गए और उन्होंने ढकेल के पूरी कैंडल नीचे तक पहुंचा दी और यहां क्लोज हो गई, यहां से ट्रेंड नीचे जाएगा। अब मैं आपको जल्दी लाइव चार्ट के ऊपर लेके चलता हूं और वहां पे बताता हूं ट्रेंड रिवर्सल कैसे होता है। अगर आप ये कैंडल देखोगे चार्ट के अंदर तो आपको किस तरीके से कैंडल दिखाई देगी और कैसे आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। ओके, तो चलते हैं हम चार्ट के ऊपर और जाके सीखते हैं। सबसे पहले हम देखने वाले हैं, देखो पिन बार कैंडल आप लोगों के सामने, जैसे पिन बार कैंडल भाई कितनी बड़ी विक है इसकी और एक छोटी सी पिन बार है, एक छोटी सी पिन है, ठीक है। और यहां से क्या हुआ, पूरा ट्रेंड डाउन ट्रेंड हो गया है, ठीक है। मतलब हुआ क्या था मैं आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले ये जो ये वाली जो कैंडल का इसका मैं फॉर्मेशन आपको दिखाऊंगा इधर, इधर आप देखना बहुत ज्यादा मजा आएगा आपको और आप सीखोगे किस तरीके से फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। ओके <clears throat> ठीक है, देखो अब यहां से ये ये वाली जो कैंडल है ना, ये यहां से स्टार्ट हुई होगी, मतलब ये कैंडल यहां से स्टार्ट हुई है, यहां से स्टार्ट हो गई, ये सबसे पहले ग्रीन कैंडल बनी होगी दोस्तों। देखो इस तरीके से ये पूरा एक ये दिख रहा है यहां तक, यहां तक ये पूरा एक ग्रीन कैंडल बनी होगी, पहले इस तरीके से ग्रीन कैंडल बनी होगी। मैं आपको दिखा देता हूं एक सेकंड रुको, यहां पर वेट वेट वेट, ये है और ये यहां पर पूरी एक वो पूरा एक ग्रीन कैंडल बनी होगी। जैसे आपकी ग्रीन कैंडल बनी होगी, अब उसके बाद क्या हुआ होगा मैं आपको बताता हूं। अब ये यहां से थोड़ा नीचे, अब ग्रीन कैंडल बनी है, अब ग्रीन कैंडल बनने के बाद ये ग्रीन के बाद ये सीधा अब नीचे आने लगी होगी, जब ये, लेकिन सीधा नीचे आने लगी होगी इस तरीके से कैंडल आ रही होगी, बिल्कुल सीधा आने लगी होगी और नीचे आके ये यहां पर आके रेड कैंडल बन रही होगी इधर, ठीक है। अब ये एक तरीके से इस तरीके की कैंडल बन गई होगी, लेकिन हुआ क्या, अब ये नीचे की जो विक है ना दोस्तों, नीचे की विक है वो कैसे हुई होगी, देखो एक नीचे की लाइन होगी सीधी, अब यहां तक है, लेकिन यहां से भी ऊपर को जाने लगी होगी और यहां जाके क्लोज हो गई है, ठीक है। तो दोस्तों ये बन गई पिनवार कैंडल, ठीक है। तो मतलब ऊपर गई, ऊपर से सीधा नीचे आई तो इतनी जगह छोड़ दी इसने, लाइन छोड़ दी, उसके बाद ये नीचे गई, नीचे से भी ऊपर गई और ये जगह छोड़ दी इसने, मतलब ये हो गई पिनवार कैंडल। मतलब क्या हुआ, देखो सबसे पहले यहां पर हुआ क्या होगा मैं आपको बताता हूं, बड़ी सिंपल तरीके से बता रहा हूं भाई, ये कोई नहीं बताएगा इतने अच्छे तरीके से आपको जितना मैं बता रहा हूं। देखो हुआ क्या होगा, यहाँ पर जैसी ही मार्केट ओपन हुई है, यहाँ पर मार्केट ओपन हुई है, एक सेकंड रुको मैं आपको दिखाता हूँ इसको रफ करके। देखो हुआ क्या है, यहाँ पर ये मार्केट ओपन हुई है, यहाँ पे ओपन हुई, ओपन होने के बाद ये मार्केट सीधे यहाँ पर कौन आ गए, यहाँ पर आ गए कौन, वायर्स, ठीक है, बायर्स आ गए बहुत ज्यादा। जैसी बहुत ज्यादा बायर्स आई, मार्केट सीधा ऊपर चली गई, ऊपर जाएगी, ऊपर चली गई, बहुत बढ़िया ग्रीन कैंडल बन गई, पूरी ग्रीन कैंडल बन गई। लेकिन यहाँ पर वो वायर जो थे ना वो वीक हो गए भाई, बहुत वीक हो गए, क्योंकि ऊपर जो सेलर जो थे ना, सेलर जो ऊपर से बेचने वाले थे, वो सेलर जो थे वो स्ट्रांग हो गए, वो हो गए स्ट्रांग और इन्होंने इसको खींच के नीचे ले आया कि भाई हम तो नीचे लेके जा रहे हैं, और नीचे लेके यहाँ तक गए, फिर यहाँ से थोड़े से वायर आए और यहाँ पर इसको क्लोज कर दिया। मतलब जो यहाँ से ऊपर जाने वाली थी कैंडल वो यहाँ पे वीक हो गए हैं, से बायर्स वीक हो गए, और जो नीचे लेके आने वाले थे वो स्ट्रांग हो गए। जब वो स्ट्रांग हो गए ना दोस्तों, तो उन्होंने पूरी मार्केट को नीचे धकेल दिया। तो इस तरीके से ये बन गया एक पिनवार कैंडल का सेटअप कि पिनवार बन गई है तो भाई नीचे ही जाने वाली है, क्योंकि ऊपर हमारे जो बायर्स हैं वो स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। तो ये चीज होगी। अब यहां पे दिखाता हूं मैं आपको, देखो ये वाली फॉर्मेशन देखो आप, बड़ी सिंपल सी अच्छी सी फॉर्मेशन दिखाऊंगा। अब देखो होता क्या है, यहां पे क्या हुआ, यहां पे क्या हुआ, ये मार्केट का ट्रेंड जा रहा था ऊपर की तरफ जा रहा था, ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद ये मार्केट आया नीचे आ गया, नीचे आ गया। अब ये और भी नीचे जा सकता था क्योंकि यहां तक रेड कैंडल बनी थी, यहां तक ये कैंडल रेड बनी थी दोस्तों, यहां तक रेड बनी थी, लेकिन यहां पर क्यों कौन आ गए, यहां पर आ गए बायर्स जो ऊपर लेके जाते हैं मार्केट को, जो ऊपर लेके जाते हैं वो ऊपर लेके जाने लगे और मार्केट को यहां तक लेके। तो समझ जाओ कि यहां पर अब सेलर जो है ना, जो नीचे और लेके जा सकते थे मार्केट को, वो, वो कौन हो गए, वो हो गए दोस्तों वीक। और जब वो हो गए वीक तो मेरे भाई वो कैसे लेके जा सकते हैं नीचे, और जो वायर्स है वो स्ट्रांग, जब स्ट्रांग हो गए तो भाई ये मार्केट जाने वाली है ऊपर। अब देखो आप मार्केट ले गए ये ऊपर, इस तरीके से ऊपर चली गई मार्केट। तो ये पिन बार कैंडल हमें बताती है कि ट्रेंड चेंज होने वाला है। ये ऐसा नहीं है यहां से नीचे जा रही है तो नीचे ही जाता रहेगी, नहीं, अब ये ट्रेंड चेंज हो चुका है, ये चली गई ऊपर। तो इस तरीके से पिन बार कैंडल वर्क करती है। देखते हैं एक दो पिन बार कैंडल और मिलती है हमें तो हम देखते हैं, ठीक है। और कोई पिन बार कैंडल है हमारे सामने तो एक बार देख लेते हैं। हम्म, ये रही, जैसे पिन बार कैंडल, एक और पिन बार कैंडल आपको दिखाता हूं। देखो दोस्तों, अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, यहां से ये ट्रेंड ये ऊपर जा रहा था इस तरीके से, इस तरीके से। अब यहाँ पे एक रिवर्सल आया और इस तरीके से हो सकता तो ट्रेंड ऊपर ही जाता, लेकिन हुआ क्या दोस्तों, ये बन गया पिनवार कैंडल। मतलब हो क्या रहा था मैं आपको बताता हूं। ये वाली जो कैंडल है ना दोस्तों, ग्रीन बनी होगी, यहां तक पहुंची होगी ग्रीन, लेकिन जो यहां तक ग्रीन पहुंची होगी अब, लेकिन ये इसको नीचे ढकेल दिया इन्होंने यहां पर, मतलब कि जो ऊपर लेके जा रहे थे वायर्स वो जो हो गए वीक, वो हो गए वीक। अब जब वो वीक हो गए दोस्तों तो यहाँ पे आ गए सेलर्स, ऊपर से जो नीचे करते हैं मार्केट को वो स्ट्रांग हो गए हैं, उन्होंने ढकेल के मार्केट को यहाँ तक लिया है। तो समझ जाओ यहाँ से जो ट्रेंड है वो ऊपर की तरफ नहीं नीचे की तरफ जाने वाला है। और देखो कितना बड़ा डाउन ट्रेंड ये लेके आ गए हैं। एक बार मैं आपको दिखाता हूं कितना बड़ा ये डाउन ट्रेंड आपके सामने है, कि कितना बड़ा डाउन ट्रेंड आपके सामने ये लेके आ चुके हैं। मत इस कैंडल के बाद आप देख पा रहे हो, इस कैंडल के बाद। तो ये है पिनवार कैंडल। आपने पिनवार कैंडल समझ आ गई होगी I hope. अगर ये पिनवार कैंडल समझ आई है तो सबसे पहले ना इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लाइक कर देना वीडियो को, और वीडियो सच में कैसी लग रही है मुझे जरूर बताना, जिससे कि मैंने आज आपको दो कैंडल बताई है, जिससे क्या होता है जहां कौन से बायर स्ट्रांग होते हैं, कहां सेलर स्ट्रांग होते हैं और कहां से मार्केट का ट्रेंड चेंज होता है। तो आपको ये वीडियो दो बार देखनी है कम से कम, जिससे आपको और, और करना क्या है, अपने कोई भी गिरोह के अंदर, ज़ेरोधा के अंदर, किसी के भी अंदर जाके अकाउंट बना लो और वहां पे अकाउंट बनाने के बाद चेक कर लो, देख लो कि किस तरीके से चा-, चार्ट को बैक टेस्ट करो कि हाँ भैया ने ठीक बताया था, नहीं बताया था, कि क्या चीज काम कर रही है, क्या चीज काम नहीं कर रही है। तो ये सारी चीज आपकी बहुत ज्यादा मदद करेंगी। तो आपको सबसे पहले वो चीज जाके देखनी है और सीखना है। ओके गाइस, तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर देना है, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले और नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए बनाऊं। Okay guys, thank you so much, bye bye.